दोस्तों, भारतीय हो या धरती के किसी भी जगह पे आप रहते हो, जीरा, सौंफ और अजवाइन ये नाम के साथ सारे लोग एक्वेंटेड हो और हमारे किचन में ये मिल ही जाता है। मगर आज मैं बताऊंगा इसका औषधीय गुण, कैसे इसका इस्तेमाल करके आप वेट लॉस कर सकते हो, बिना जिम जाए, बिना कसरत किए भी आपका वजन कम होगा, टाइम टेस्टेड। दूसरा, जॉइंट पेन अगर हमेशा लगा रहता है, जैसे कि अगर शरीर में कहीं भी कोई इन्फ्लामेशन है, कोई भी इंफेक्शन है, शरीर में सूजन है, पानी का अंश दोस्तों ज़्यादा है, साइनसाइटिस थोड़ा या ज़्यादा आपको हमेशा सताता है और टेस्ट करके आपको पता है कि आपको साइनसाइटिस है, चाहे 20% है, 30% है, 50% है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर ये प्रयोग करके दोस्तों आप उससे निकल सकते हो। यानी आपका joint pain, body pain, muscles pain वो भी दोस्तों ठीक हो जाएगा कुछ दिनों के अंदर। इसके अलावा आंख, बाल, नाखून सबके लिए दोस्तों लाभकारी है। पेट की समस्या, वायु विकार, एसिडिटी, पुरानी कंस्टिपेशन, दोस्तों कहते हैं ना चुटकी मार के ठीक होने वाली बात, ऐसा ठीक होगा। तो थोड़ा डिटेल्स में जाते हैं, चर्चा करते हैं। ऐसे हजारों टिप्स दोस्तों आपको पता है, मैं अपनी किताब 11-12 साल लग के जो गुरुजी और मैं लिखे हैं, my health in my hand, मेरी स्वास्थ्य मेरे हाथ है। इसका मीनिंग क्या है कि हमारे साथ है, हमारे हाथ है। वो क्या है ना, अपने आप को बीमारी से बचाना, अपने आप को बीमारी से दूर रखना, अगर बीमार हो गए तो उसे निकलना। ढाई हजार से ज्यादा आयुर्वेदिक टिप्स जो घर में इस्तेमाल कर सकते हो, और ACUPRESSURE को एक्यूरेसी के साथ आप अपने लिए, अपने परिवार के लिए और प्रोफेशनली कैसे इस्तेमाल कर पाओगे उसकी पूरी डिटेल्स, क्लिनिकल नॉलेज ये मैं दे रखा हूं इस एक ही किताब में। यह है दोस्तों अंग्रेजी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की किताब है, थर्ड एडिशन अभी आ गया। इसमें और बहुत सारी नई चीजें हमने इस बार ऐड की हैं। फटाफट online अमेजन पे सर्च करो और वहीं से परचेज करो और घर लाके फिर देखो आपकी समस्या धीरे धीरे कैसे ठीक हो जाती है बिना दवाई खाए। मेडिसिन के दाम दोस्तों बहुत तेजी से बढ़ रहा है, इस 2-3 साल में डबल ट्रिपल हो गया है दवाई के दाम। मैं चाहता हूं कि आप दवाई ना खाएं और या तो फिर कम से कम खाएं, अस्पताल ना जाएं या तो फिर कम से कम जाएं, एकदम जैसे कहते हैं ना एकदम जरूरत पड़ा तो कोई रास्ता नहीं क्या किया जाएगा। यह है दोस्तों मेरी हिंदी वाली किताब।
जो आप लोग पढ़ रहे हो, आज रेफरल बुक इस्तेमाल कर रहे हो, जो लोग अभी इससे वंचित हो, फटाफट जैसा वीडियो खत्म होता है online अमेजन सर्च करके इस किताब को अपने घर मंगा लो। जिसके पास भी किताब है वो मेरे साथ व्हाट्सएप में संपर्क करके अपनी समस्या लिख के भी मेरे से सलाह ले सकता है। ये सब चीज़ें तो दोस्तों चलता रहता है। ये देखिए मैंने आपके लिए बनाया हूँ सौंफ, जीरा और अजवाइन की health ड्रिंक्स आपका मेरे हाथ में है। और ये है आपका सौंफ। ये देखिए अजवाइन, इसकी जो स्मेल है ये हमें बहुत अट्रैक्ट करता है, बहुत मज़ेदार है, स्वादिष्ट भी होती है। और ये है जीरा। तो जीरा, सौंफ और अजवाइन का प्रयोग आपको एक नई जिंदगी दोस्तों दे सकता है। बस इसका इस्तेमाल कैसे करोगे और इसमें क्या-क्या चीजें दोस्तों खनिज है, कैसे इसमें विटामिन है, मिनरल्स है, ये सारा थोड़ा जानकारी आपको दे दूं, फिर इसका कैसे बनाओगे वो आपको बताता हूं। खास करके दोस्तों भारतीय घरों में जीरा, सौंफ और अजवाइन का इस्तेमाल मसाले के रूप में काफी होती है, जो न सिर्फ सब्जियों का स्वाद बढ़ाता है बल्कि सेहत के लिए भी दोस्तों बड़ी लाभकारी है। ये तीनों ही मसाले में दोस्तों भरपूर औषधीय गुण है, या फिर हम ऐसे कहें ये तीनों मसाले औषधीय गुण से दोस्तों भरपूर होते हैं। जीरा, सौंफ और अजवाइन का सेवन आप कई तरीके से कर सकते हो या फिर कर रहे हो, लेकिन क्या आपने कभी जीरा, सौंफ और अजवाइन का मिक्स्ड पानी यानी health ड्रिंक सेवन किए हो? किए हो तो आपको डेफिनेटली दोस्तों लाभ हुआ होगा, नहीं किए हो तो अभी बताऊंगा, उसको आप इस्तेमाल करिएगा। जीरा, सौंफ और अजवाइन का मिक्स्ड पानी का सेवन सेहत के लिए बेहद गुणकारी दोस्तों पाया जाता है। इस ड्रिंक्स का सेवन करने से वजन कम होता है, इसके साथ साथ कई सारी बीमारियां हमसे दूर रहते हैं। तो आइए जानते हैं जीरा, सौंफ और अजवाइन का पानी पीने का क्या-क्या फायदा हो सकता है। ऐसे दोस्तों आपको कम से कम छह health बेनिफिट में तो अभी बताता हूं। जीरा में दोस्तों iron, copper, calcium, potassium, manganese, zinc, magnesium, fibre, vitamin E के साथ साथ एंटीऑक्सीडेंट गुणों से दोस्तों काफी समृद्ध इसको माना जाता है। सौंफ के पोषक तत्व जिसमें कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, फास्फोरस है, विटामिन ए और विटामिन सी के अलावा पोटाशियम भी दोस्तों पाया जाता है। अजवाइन के जो पोषक तत्व हैं उसके बारे में थोड़ा जानकारी आपको देता हूं। इसमें vitamin A, vitamin C, fibre, iron, calcium, phosphorus के साथ साथ एंटीसेप्टिक, एंटी माइक्रोबियल गुण से भी दोस्तों ये काफी समृद्ध है। वजन को दोस्तों ये कैसे कम करता है, इसके ऊपर काफी रिसर्च हुए हैं, मगर इतना तो सच है कि ये काम करता है। हमारे पूर्व पुरुषों ने भी हमें बताया है इसका लाभ वेट लॉस के लिए डेफिनेटली है और दर्द वगैरह इससे घटती है। अगर आप अपने वजन को कम करना चाहते हो तो आपको जीरा, सौंफ और अजवाइन का मिक्स्ड पानी का सेवन जरूर करनी चाहिए खाली पेट, क्योंकि इस ड्रिंक्स के सेवन से आपका जो मेटाबॉलिज्म है वो काफ़ी तेज होता है, जिससे वजन कम होने में दोस्तों आपको फायदा मिलता है। दोस्तों इसके साथ साथ इस मिक्स पानी से आपकी डाइजेस्टिव सिस्टम बेहतर हो जाता है, क्योंकि इसमें मौजूद फाइबर पाचन क्रियाओं को सुधार करता है। एसिडिटी, अपच, गैस जैसी समस्याएं दोस्तों कोसों दूर चले जाते हैं आपसे। शरीर को स्वस्थ रखने के लिए बॉडी को समय समय पर अगर डिटॉक्स करना जरूरी है तो इससे बढ़िया तरीका दोस्तों और कुछ नहीं है। ऐसे में अगर आप जीरा, सौंफ और अजवाइन के पानी का सेवन करते हो रोजाना, तो ये आपके शरीर से जहरीला तत्वों को, विषाक्त तत्वों को दोस्तों बाहर निकाल देता है। लीवर मजबूत होता है, फैटी लीवर दोस्तों एकदम बिल्कुल ठीक हो जाता है, किडनी दोस्तों मजबूत होता है, यानी सबकी सुधार होती है। ओवरऑल अगर कहूं तो आपका पूरा शरीर आपका डिटॉक्सिफाइड हो जाता है। कोलेस्ट्रॉल दोस्तों होता है कंट्रोल। अगर आप जीरा, सौंफ और अजवाइन का health ड्रिंक्स हमेशा लेते हो तो इसका इतना फायदा है दोस्तों कि आपको हार्ट अटैक, स्ट्रोक जैसी बीमारियां होगी ही नहीं, ना के बराबर दोस्तों खतरा रह जाता है। जिन्हें डायबिटीज है इस health ड्रिंक्स से दोस्तों उनको भी लाभ होती है, यानी ऐसी तत्व सब इसमें है जो हमारे शुगर लेवल को दोस्तों कंट्रोल रखता है और हमें डायबिटीज के बीमारी से बचाता है। जिनकी कमजोर इम्यूनिटी है, थोड़े में ठंड, बुखार वगैरह हो जाता है, सीजनल जब चेंजेस होते हैं उसका शरीर सहता नहीं है, तो उन्हें रोजाना जीरा, सौंफ और अजवाइन का पानी जरूर लेनी चाहिए, जिससे आपका वायरल इन्फेक्शन से बिल्कुल पाला ही नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके से दोस्तों ये काम करता है। अगर आपको ज्यादा समस्या है, सुबह एक बार पी लो और शाम को भी पियो। गंदी चाय के आदत से बेहतर है ऐसा health ड्रिंक्स दोस्तों लेना। कॉफी, चाय, तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट आप अगर सोचते हो आपको स्ट्रेस से बचाता है, एंजाइटी से बचाता है, आपका टाइम पास करवा देता है, गलत है। health ड्रिंक्स ये है, इसको अगर पियोगे आपको एंजाइटी छू नहीं सकता, डिप्रेशन में आओगे ही नहीं, चाहे जितनी भी समस्या आ जाए। और वेट कम होगी, ब्लड प्रेशर कम रहेगा, डायबिटीज़ बढ़िया रहेगा, हजम अच्छा होगा, फिट एंड फाइन रहोगे, तरोताज़ा रहोगे, बाल अच्छा, नाखून अच्छा, स्किन बढ़िया और हर तरह का गायनिक प्रॉब्लम दोस्तों ठीक होगा। और जॉइंट पेन तो दोस्तों छू मंतर होगी पंद्रह दिन में, आप देखो करके एक बार अप्लाई। आशा करता हूँ ये सब चीज़ का बेनिफिट आप ज़रूर लें। साथ साथ जो थेरेपी वगैरह जहाँ जिधर चलता है वो सबको भी करते रहिए और साथ में इससे भी दोस्तों अपना के देखो कैसा आपको लाभ होती है। अगर किसी को डॉक्टर कहता है कि स्पाइन सर्जरी करने, खास करके लोअर बैक हो, सर्वाइकल हो या घुटना हो, तो दोस्तों एक बार जरूर व्हाट्सअप करो, अपनी रिपोर्ट वगैरह भेजो। हो सकता है कि आपको सर्जरी ना कराना पड़े और एक नई ज़िंदगी आपको मिल जाए। ऐसे हजारों पेशेंट को हमने ठीक कर चुके हैं, भगवान की दया है। आप लोग के ऊपर भी अगर आशीर्वाद हो गया तो आपकी भी कल्याण हो जाएगी। तो संपर्क करना ना भूलें। Thank you, thank you very much. जय हिंद, जय भारत।